सवारे खाली पेटे फण गाविला मग खावाती थाए छे अद्बूत फायदाओ मित्रो दरेक घर ना रसोडामा मग तो उपलब्ध हुए छे परन्तु शू तमें क्यारे विचार यू छे के आ फण गाविला मग खावाती केटला बधा फायदा थाए छे दरेक घर मां तमें अवारन्वार मग नुशाक बनता जोयू जहाशे अने जो तमारा घरे पण हजू मग नुशाक न बनतू हुए तो आ वीडियो जोया पची तमें अचुक्ती कहेशो के हां मग तो खावा जजोईए आयूर्वेज मां मग के फणगावेला मग के मग ना पाणी ना अद्बूत फायदा ओ विशे जनाववा मां आवेल छे आ फणगावेला मगनू रोज सेवन करवाती शरीर नी रोग प्रतिकारक शक्ती मां वधारो थाए छे अने भविश्यमा आवनारी घणी बधी बीमारी ओथी बची शकाई छे कोई पन व्यक्ती साजो होए के मांदो ते बंगने माटे फणगावेला मग खूब जपायदा कारत छे एवू कहेवाए छे के एक लीटर दूदमा जेटली शक्ती होए छे तेकली जशक्ती 100 ग्राम मगमा की उपण न थाए छे मग पचावामा खूब जहलका छे मगनू पाणी आंतरडामा रहेल मडने साफ करे छे मग प्रोटीन, विटामिन स अने पोशक तत्वोती भर्पूर होई छे ज्यारे फणगावेला मगमा केलरीनी मात्रा खूब जओची अने एंटियोक्सिडन तेमज एमिनो एसीद खूब जप्रचूर मात्रामा होई छे आ उप्रांद फणगावेला मगमा प्रोटीन, फाइबर, मेगनेशियम, विटामिन सी अने विटामिन इपन प्रचूर मात्रामा होई छे फणगावेल मग खावाना फायदाओ, रोग प्रतिकारक शक्तिमा वधारो करे छे नित्य सवारे फणगावेला मग खावाती रोग प्रतिकारक शक्तिमा खूब जवधारो थायए छे रोज सवारे उखी ने खाली पेटे फक्त त्रण थी चार चमची जेटला फणगावेला मग खावाती लामबा समय शरीरनी रोगों सामे लड़वानी ताकात खूब जवधी जायए छे कोरोना समय गाळा बाद लोको माँ फणगावेला मग के मगनू पाणी पीवाना अद्बुत फायदा ओ विशे घणी बधी जागरू तताओ आवी छे लोको अवारनवार फणगावेला मग के मगना पाणी नू सेवन करता होई छे पाचन शक्तिमा वधारो करे छे आयूर्वेद मां एवू कहेवायू छे के जेनू पेट साब तेने हर रोग माँ आजकाल अवनवी लाइफ स्टाइल अने अनन्य प्रकार ना बोजन ना सेवन थी लोकों ने पेटनी समस्या के पाचन शक्तिमा अवारनवार समस्या सर जाती होई छे फनगावेला मगमा प्रचूर मात्रामा फाइबर नी उप्लबधाने कारणे ते पाचन संबंधी मोटा भागनी समस्याओ माटे ते खूब ज उप्योगी साबित थाई शके छे आवा समये रोज निथ्य फनगावेला मगना सेवन करवाथी व्यक्तिनी पाचन शक्ति सूधरे छे मग बाक्या बाद ओसामन तरीके निकलता पाणी ने फेंकी देवाने बदले आ पाणी ने पिवा माटे उप्योग करवो जेना अद्बुत फायदाओ छे वजन घटाडवामा मदद करे छे फनगावेला मगनू मित्य सेवन करवाथी ते शरीर मा रहेल टोक्सिंस दूर करी बिन जरूरी वजन घटाडवामा पन मदद करे छे फनगावेला मगमा प्रचूर मात्रामा फायबर अने स्टास नी हाजरी ने कारणे ते भुखनी लागणी ने संतोष कारक रिते शान पाड़ी अतिशे अहार ने रोकवामा मदद करे छे खरता वाल अटकाववामा फायदो करे छे आजकालना युवानो के युवतियो मा बेलेंस डायटना अभावे तेमज वधता जत्ता मोबाईल के उजागराओने कारणे वाल खरवानी समस्या खूब जवधी गई छे आवा किस्सामा फणगावेला मग खावाती ते वालने मजबुत करी थोड़े घणे अंचे खरता वाल अटकाववा माटे फायदो करे छे केंसरनू जोखम घटाडे छे फणगावेला मगमा प्रचूर मात्रामा एंटी ओक्सिडंट आवेला हुई छे आँ एंटी ओक्सिडंट ने कारणे ते शरीर मा रहेला केंसरियस कोशो ना निर्माणनी प्रक्रियामा खूब जगटाडो करी केंसर थवानू जोखम घटाडे छे बालको ना विकास माटे खुबज फायदाकार फनगावेला मगनू सेवन करवाथी बालक बहु ओचू विमार पड़े छे नित्य मगनू सेवन करवाथी बालक तेजस्वी अने बुद्धिशाली बने छे अने बालकना विकास माँ मदद रूप बने छे मोटा भागनी स्त्रियो ज्यारे मगनू शाक बनावे छे त्यारे तेमाथी निकर्ता पाणीने कोताना बालकोने आपता होई छे जे खुब ज फायदाकारक होई छे शित्तारक छे मग शरीर मां उप्पन्न थती गर्मी के दाहने समाववा माटे मगे खुब ज शित्तर छे तावना समयगाळा दर्मियान मगनू पाणी पिवा थी तावमा पन फायदो थाए छे आ उप्रांत फणगावेला मगमू नीत्य सेवन घणी बधी बीमारियों थी दूर रही शकाई छे